प्रभास के साथ रोमैस करेंगी बॉलिवूट की है हसीना सलमान खान को लगेगी मिर्ची हेलो गाइस वेलकम टू मैं चैनल बॉली क्रिक न्यूज साथ फिल्म स्टार प्रभास की अपकमिंग फिल्मों का दर्शकों को बेश सबी से इंतजार है बाउबली और साहू के बाद फिल्म स्टार प्रभास के पास कई पैन इंडिया फिल्मों की कतार है जिसमें राधे श्याम, आदिपूरुष और साला जैसी फिल्म में को भी नाम मौजूद है इस भी सुनने में आ रहा है कि फिल्म प्रभास फिल्म श्टार प्रभास जल्डी ही एक बॉलिवुड में धासू निदेशक सिधात आनन्द की अगली एक्षन ड्रामा फिल्म में भी काम करने वाले हैं इस फिल्म को लेकर दोनों के बीच बास्चित भी हुई है और सुपरस्टार प्रभास ने अपनी योज से इस फिल्म के लिए हरी जंडी भी दिखा दिये ऐसे में हर किसी की निगाहें इस जबजज जोडी के साथ आने पर ठीकी हुई है इस बीच खबरों का बाजार गर्म है कि सिधात आनन्द के निदेशक में अबनने वाली फिल्म इस्टार प्रभास की इस फिल्म में बॉलिवुड सुपरस्टार सलमान खान की दोस्त और भा प्रद्दफी आधाकार क्रटिना कैफ के एंटरी होने वाली है फिल्म इस तार काई निदेशक सिध्दाट आनन की फिल्म atٍ बेंग में काम कर चुकी है कहा जाता है कि निदेशक कन सिध्दा आनन और एक्ट्रेस कर्टिना कैफ के बीच अच्छी दोस्ती है जब्म क्यों का लिए उनके अपोजिट निदेशक सिंदात आनन को एक लीडिंग एक्ट्रिस की जरुवत है ऐसे में उन्होंने अधाकार कर्टिना कैफ को अप्रोच किया है रिपोर्ट की माने तो इस फिल्म में के लिए कर्टिना कैफ ने भी अपनी ओर से हां कह दिये अब अगर ये जोड़ी बनी तो कर्टिना कैफ और प्रभास के चानने वालों के लिए किसी ट्रीट से कम नहीं होगा इससे फेले फिल्म इस्टाय प्रभास निदेशक नाक अश्विन की अगली साफी फाई फिल्म में एक्टर्स दिपिका पादो को उनके साथ भी नज़र आने वाले हैं इस फिल्म में एक्टर के साथ सदी के महानायक अमिताव बच्चन भी मुख्य किर्दार में दिखाई देंगे अब प्रभास और कर्टिना कैफ की जोड़ी की फिल्म की इन रिपोर्टर्स के बाद दस्टों को में भी काफी एकसाइटमेंट देखा जा रहा है चैनल अगर पहले बार है तो वीडियो का लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें